हेलो एवरीवन, मैं एम डी यादव और आप देख रहे हैं SURYODAY Success Point। आज के इस क्लास में हम सॉल्व करेंगे कक्षा 10 के प्रश्नावली 3.2 और 3.2 जो संबंधित है वो है प्रतिस्थापन विधि से समीकरण युग्म को हमें क्या करना है, हल करना है। तो हमारे पास दो आ, इसका फर्स्ट क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। फर्स्ट का फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो ऑलरेडी कर चुके हैं, इसका हमने सेकंड क्वेश्चन लिया है और एक बार आप प्रतिस्थापन विधि से एक क्वेश्चन सीख लोगे तो सारे क्वेश्चन आपको सॉल्व करना आ जाएगा। तो हमने इसका सेकंड क्वेश्चन लिया है, फर्स्ट का सेकंड, फर्स्ट क्वेश्चन है ये और इसका हमने सेकंड क्वेश्चन लिया है। सेकंड है एस माइनस टी बराबर थ्री, ये हमारा फर्स्ट समीकरण है। अब सेकंड समीकरण हमें थोड़ा सा ना ऐसा भिन्नों में दे रखा है तो हम इसको हटाना पड़ेगा, भिन्नों से हमें इसको चेंज करना पड़ेगा। सिंपल समीकरण इसको बना लेते हैं अपन, जैसे कि फर्स्ट समीकरण है हमारा, तो दोनों में एलसीएम थ्री, थ्री और टू है तो दोनों का एलसीएम आएगा थ्री टू ज़ा सिक्स है, टू को ऐसे आ, दोनों को मल्टीप्लाई किया तीन दूनी छः, दो को ऐसे कर दीजिए टू एस, तीन को टी से कर दीजिए थ्री टी बराबर में कितना है छः, टू एस ऐसा कैसा रहेगा प्लस थ्री टी ऐसा कैसा रहेगा बराबर छः नीचे है और इधर क्रॉस में जाएगा गुणा होके तो छः छड़ंगा कितना आ जाएगा छत्तीस, छः छड़ंगा छत्तीस। तो ये हो गया हमारा दूसरा समीकरण। अब इसको सॉल्व करना है हमको एंड सब सॉल्व करने के लिए प्रतिस्थापन विधि से हल करने के लिए सबसे पहले हमें समीकरण एक को लेना होता है। समीकरण एक को लेने पर या समीकरण एक से भी हम लिख सकते हैं कि समीकरण एक से हम इसको सॉल्व कर रहे हैं। समीकरण एक हमारा था एस माइनस टी बराबर तीन, एस माइनस टी बराबर तीन, माइनस में टी है किसमें चला जाएगा प्लस में थ्री प्लस टी हो गया ये एस बराबर थ्री प्लस टी, तो ये समीकरण तीन है। एस बराबर थ्री प्लस टी बराबर तीन हो गया। अब समीकरण जो तीन है उसका वैल्यू हमें रखनी है समीकरण दो में, किसमें रखनी है समीकरण तीन का मान, तीन का मान, या हम कह सकते हैं कि एस की वैल्यू, एस का मान, एस का मान जो है समीकरण दो में, में रखने पर। अब समीकरण दो देखिए, टू एस है हमारे पास प्लस थ्री टी बराबर छत्तीस है। अब टू एस की जगह, एस की जगह हमें क्या रखना है, थ्री प्लस टी रखना है, तो टू ऐसा कैसा ब्रैकेट में थ्री प्लस टी रख लीजिए प्लस थ्री टी बराबर छत्तीस। दो को तीन से किया दो तिया छः, दो को टी से किया two T plus three T बराबर छत्तीस।
अब यहाँ पे two t plus three t है तो छः प्लस दो और तीन फाइव टी बराबर छत्तीस। तो यहाँ प्लस में छः है तो किसमें चला जाएगा, माइनस में छः। Five t is equal to छत्तीस माइनस छः। अब छत्तीस में से छः माइनस कर लीजिए तो टी बराबर छत्तीस माइनस छः तीस आ जाएगा। उधर ये पाँच गुणा में है तो इधर आके भाग में हो जाएगा। पाँच में भाग दिया, तीस में पाँच का हम भाग देंगे तो पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच त्रिका पंद्रह, पाँच चौक बीस, पाँच छंग तीस। कितना आया, टी का मान कितना आया, छः आ गया। अब यहाँ तक तो हो गया हमारा। अब हमें निकालना है, क्योंकि टी का मान आ गया तो हमें एस का मान भी निकालना है और एस का मान हम इधर निकाल लेते हैं इसका। अब क्योंकि हमारे पास टी का मान कितना आया, छः, तो टी का मान का मान समीकरण तीन में रखने पर, तीन में रखने पर, तो समीकरण तीन क्या है, एस बराबर थ्री प्लस टी, तो एस बराबर थ्री तो ऐसा कैसा, प्लस टी में टी का मान रखना है तो टी का मान कितना आया था हमारे पास, छः आया था, छः, तो एस बराबर तीन प्लस छः तो कितना आ गया नौ, तीन प्लस छः तो कितना आ गया नौ। तो हमारे पास टी का मान तो कितना आया था छः और एस का मान कितना आया नौ, तो आंसर हो गया दोनों हमारे। एंड यदि ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, जिससे कि नेक्स्ट आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाए। Thank you so much.